वनेकम वंदनाव स्वागत विनमस से यह सर्शेकाल अले सलाम वालेकूँ अले दोस्तों मैं आपकी प्रेयर दोस्त प्रियंक आप सभी का स्वागत करते हो गागे क्लासिस के इने नेक्ष्पेस के एडिटोरियल आइडिया और एक्स्परिनेशन पीच के डिसकेशन पे आज है 15th of June Saturday है तो देख लेते हैं आज आर्टिकल में क्या-क्या है एडिटोरियल में एक लेफ्ट साइट में जो है एक तो नीट पे है और उन्होंने NTA के बोला कि आप जो है जो बच्चे हुए बच्चे थे मतलब में ली 1500 प्लस जो बच्चे थे 1563 के आसपास उन बच्चों का री एक्जाम करने के लिए बोला गया है ठीक है और री एक्जाम अगर कोई बच्चा नहीं देना चाह रहा है उन 1500 something people में से अगर गया है और और जो है एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंदर प्रधान ने ये बात बोली है कि देखिए 4500 एक्जामिनेशन सेंटर में से 66 में छे एक्जामिनर सेंटर में ही ऐसे हुए है ऐसा नहीं कि सब में हुआ है यह बोलना चाह रहे है कि ट्रांस्परेंशी को बरकरार र उसमें चेड़ चाड करी गई है जो एक ट्रांस्परेंशी मेंटेन करने चाहिए थी तो उसी के बारे में वापस है बाकी जो है राइटर यहां पर लास्ट में एक सजेशन ये देना चाह रहे है कि इशू वही है जो कि कि इतने लाग 24 लाग बच्चे जो है इस बार बैठ दिया है कि हम UGC से पूच सकते हैं क्योंकि UGC ने अभी रीसेंटले आपको बता होगा है अलाव कर दिया है कि जो एन्वल इयर एड्मिशन है उसको बाइनियल करने के लिए तो यहां पर यह अब जो है आईडिया जो एक डिसकुशन चल रहा है कि गवर्मेंट शायद और नीट से बोला जा रहा है इनतीय से कि UGC से भी वो सजिशन्स ले कि क्या अगर एक साल में दो बार नीट होगा तो इससे क्या होगा ओवर्ल जो प्रेशर पड़ता है एक्जाम के कमिशन्स पर वो चीज थोड़ी कम होगी इस तरह कि जो चीजे हैं वो हमें देखने को क अगर जाम मिलेगी तो यही था नेक स्टाटीकर पर चलते हैं देखिए यहां पर यह आर्टिकल थोड़ा सा सेंसिटिव इशू है कि अच्छली कह है गुजरात के अंदर जो आपका वडोदरा मुनस्पालिटी है टीक है वडोदरा मुनस्पालिटी के अंदर में जो है कॉंपलेक्स में जो है हाउसिंग अनीच कराई जा रही थी ठीक है तो उसमें क्या हुआ है एक इशू यह हुआ है कि 44 एर की मुस्लिम वोमेन को जो है एक प्लाट अलाउट हुआ था ठीक है अंदर दर मिनिस्ट्री है जबकि यह एक एम्पलाइंग है किसकी मिनिस्ट्री अब जब यह बात क्या हुई कि इन्हें मुख्यमंत्री आवास योचना के तहर जो है वडोदर मुनिस्ट्री कॉपरेशन के अंदर जो है एक कॉंपलेक्स यानि हर्डनी करके एक जगह है वहाँ पर इन्हें घर मिला इशू तब हुआ जब आस पास के कम से कम 33 ने कम्प्लेइन करा कि she is a Muslim ठीक है तो इस वज़े से हमें insecurity है कि कभी कुछ होना जाए ठीक हमें थ्रेट है इस चीज से तो इस चीज का concern जो है राइटर यह दिखाना चाहरे है और राइटर यह बता रहे है कि वडोदरा में यह कोई पहला केस नहीं है कि Muslim के Muslim के यह सीधा सीधा आपके article 14 का जो constitution guarantee देता है right before the law, equality before the law, law और 15 article clause 1 में यह सीधा सीधा प्रोहिबीट करता है कि कि किसी भी citizen के साथ हम religion, race, caste, sex और place of birth के basis पे discrimination नहीं करेंगे ठीक है तो यहाँ पे जो है राइटर एक चीज और बता रहे है कि देखें यह incident पहले भी होते थे ज rights के वज़े से क्या हुआ कि वहां के authority ने the disturbed area ordinance पास किया था, इसके अंदर क्या था कि जिस अरिया में दंगे विगरा होते हैं तो वहां से जो भी लोग रह रहे हैं वो अपना मकान नहीं बेच सकते हैं, ऐसा होता ना जिसे कि कोई अगर peace clause खाता मोरी है, disturbance बार बार होता है तो अक्सर हम क्या करते हैं उस area का मकान ही छोड़के कहीं और shift हो जाते हैं, तो इन्होंने यहां the disturbed area ordinance पास करके बोल दिया, कि वहां से कोई भी मकान खाली नहीं करेगा और खाली करके बेचना है, तो आपको collector से permission लेनी पड़ेगी, ठीक हैं, तो इस वज़े से क्या हुआ क कई जो minorities हैं, उन्हें जबरदस्ती उन्हें वो जगे छोड़के जाना पड़ता था, safety के purpose थे, ठीक हैं, तो ये चीज़ा धेरे धेरे वहां पर जो है एक अपनी खुद के law में ही convert हो चुगी है, ठीक, इसके सासा जो है ये 1991 में बतारहे हैं कि permanent law के form में ही convert हो गया है, तो ये बहुत ही एक अलग है जो marginal society के लिए कहीं न कई threat का एक suspicious का काम करता है, ठीक हैं, तो इसलिए यहां पर वडोदरा को थोड़ा writer ने क्रिटिसाइस किया है कि कभी भी religion के basis पे किसी को इतना जादा कि insecure feel करवाना society में जहां आपके article 14 और article 15 जैसी चीज़े exist करती हैं, ठीक, rights for every citizen feel a favor of prejudice जो है, देने की जरूरा है, तो यह case study है, ठीक है, तो हम इसका use कर सकते हैं, next article पर चलते हैं, ठीक है, यहां पर जो है, आपको बताया है कि NDA गौर्मेंट की 3.0, especially मोदीजी की 3.0 है, तो यहां पर कुछ examples राइटे बता रहे हैं, जहां NDA गौर्मेंट के द्वा गीरियर के लोगों को, जिनमें society में, ठीक है, society में थोड़ी, कैसे बोले, जिससे society में थोड़ी, और अप्वर्ड लिफ्ट करने की जरूरत है, कौन-कौन आते हैं इसमें, जैसे women हो गया, schedule caste हो गया, schedule tribe हो गया, old age हो गया, ठीक है, बच्ची हो गया, children हो गया, तो इस तरह के, जो community के लोग हैं, इन्हें uplift करने के लिए, गौर्मेंट के द्वारा जो actions उठाए जाते हैं, वो कहीं न कहीं social justice के अंडर में आते हैं, ठीक है, तो यहां पर कुछ examples बताया है, जैसे for example, writer बता रहे हैं, कि जब April 5, 2016 में, इंडिया की political history में, एक major changes था, वो ये था, कि stand-up इंडिया करके एक initiative government के द्वारा शुरू किया गया था, ताकि schedule caste और schedule के जो women's हैं, वो entrepreneurship में अपना आगे नाम रखे, especially in UP, ठीक हैं, और इसके साथ साथ जो हमारे honorable prime minister ने, बाबु जग जीवन राम, ये senior Congress के बहुत अच्छे बड़े leader थे, senior leader, तो उनकी जो birth ए अनिवरिस् ये non-partition government थी, that means कोई भेदवाव नहीं, कि social justice में ये matter नहीं करता है, कौन किस party का है, कौन किस तरह के से हैं, लेकिन सब को equally treat करना ही, इस party का एक motive है, ऐसा राइटर बता रहे हैं, ठीक हैं, तो चाहे वो constitution में tribute करने से लेकर, या फिर आप tribute या central hall ने constitution को सलाम करने से लेकर, या फिर constitution day celebration करने से लेकर, इससे ये पता चलता है, कि ये जो government है, ये social justice को काफी जादा जो है highlight करती है, ठीक है, इसकी साथ कुछ examples यहां बताये हुए हैं, जैसे अगर आप इस side देखो, देखिए इन्होंने कहा कि जैसे अगर हम बात करें, कि अभी 2014 के पाद भी जैसे होने वाले हैं, Mohan Manji, ठीक है, तो जो चार बार MLA रहे हैं, वो एक ट्राइबल लीडर है, ठीक है, इसकी साथ साथ जो हमारे प्रेजिडेंट है, ठीक है, द्रापती मुर्मुन, शी वोज़ फर्स इंडिया's फर्स ट्राइबल प्रेजिडेंट, ठीक है, इसके अलावा जो member है, head है, वो है GC मुर्मुर, यह GC मुर्मुर अलग है, द्रापती मुर्मुर अलग है, यह male है GC मुर्मुर, ठीक है, तो यहाँ पे, यह लोग tribal है, तो यहाँ इससे पता चलता है, कि हमारे government के central level पे governance में, social justice के community से लोगों को जो है, uplift करने का एक मौका दिया जा रहा है, ठी जिसे 2000, के ना, government ने ये 2025 को, अभी से decide कर लिया, कि 2025 को बिर्सा मुंडा जी का, 150th birth anniversary होगी, तो उसे 2025 के साल को, that means, next year को, हम जन जाती गौरफ वर्ष के form में, honor करेंगे, तो यह बहुत बड़ा credibility है, government का, इस तरीके से actions उठाना, इसके लावा, जो है, राइटर बता रहे है कि यहाँ पर जैसे, जितन राम मानजी करके हैं, जो 80 साल की थे, जिन्होंने refuse कर दिया था, give up करने के लिए, ठीक है, और इन्होंने, electoral में ये बहुत बड़े successful रहे, अपने coalitions में भी, तो यह बहुत ये बड़ा, एक अच्छा example है, तो यहाँ पर दलित लीडर से लेकर, ज जीसे, फर एक्जामपल, और अमबिडगर के 125th Anniversary को अड्रेस करना, ठीक है, तो यहाँ पर continuously चीज़े बताती हैं, कि हमारे Indian Governance में, जो है, social justice को एक बहुती तवज़ों दी जाती है, बहुती जो है, highlight, एक response दिया जाता है, गौर्मेंट की दौरा भी, ठीक है, तो यहाँ यहां पर राइटी बोल रहे हैं कि एक चीज यह मित तोड़ी गई है इस प्राटी की द्वारा पहले यह माना जाता था कि बीजेवी जस्ट फॉर दा ब्रामिन बनिया पार्टी ठीक है लेकिन ऐसा नहीं है और यह जो है OBC दले ट्राइबल बाक्वर्ड मुस्ट अफर्मेटिव अक्षिंज उठाती है ठीक है तो यह पॉजिटिव था देखे हमें गॉर्मेंट पॉलिटिक से हमें मतलब नहीं है चोई वह पॉलिटिक्स के मुद्दे से करें मतलब से करें लेकिन फिर भी कुछ कुछ अक्षिंज जन्यूनली गॉर्मेंट के द्वारा अप्रिशेशन करने हैं तो ये सब चीज़े आप अपने आंसर में कोड कर सकते हो जेकर निक्स आर्टिकल चलते हैं देखे निक्स आर्टिकल अपने आइडिया पेच से एक आर्टिकल है जी सेवन के उपर आपको पता है जी सेवन की मिलिंग चल रही है और हमारे ऑंडरे प्राइम इनिस्टर भी भाग गए है, इन्वाइटेड है, ऑल्दो इंडिया जो है G7 ग्रुप का मिंबर नहीं है, ठीक है, तब भी जो है, यहाँ पर इंविटेशन मिला है इंडिया को, और देखें, यहाँ पर G7 की बात करें, तो आपको बताओगा कि इसमें मेजर ली कौ ग्रुप बन गया था, लेकिन जो है, अभी 2014 के बाद, 2014 के बाद, रश्या को इस ग्रुप से हटा दिया गया है, ठीक है, क्यों अटाया था, क्योंकि रश्या ने क्रीमिया करके एक आइलेंड है, ठीक है, मेडिटेरियन सी के नीचे पड़ेगा, उसको हडप लिया था, उसके प्रेजिजेंट जॉय बेडेन हो, जर्मन के, फ्रांस के, और इटली के जॉर्जिया मेलरनी जो हिट को लीट कर रही है, तो ये सारे होस्ट आए हैं, और इन्हों ने एक चीज़ अनॉंस करी है, कि रश्या के द्वारा जो यूक्रेइन को लॉस मुचाया गया है, उ यूकि रश्या के द्वारा काफी जादा जो है, लॉस क्या गया है, यूक्रेइन का, ठीक है, और ये भी बोला है, जी से वने एडिश्टली जो है, ये लोग कंट्री मिलकर 50 विलियन करीब करीब यूक्रेइन को पैसा देंगी, और यहां पर थोड़ा हार्शली ही देगा इसका जो खामियाजा यूकरेइन में हुआ है, ठीक है, तो और दो ये सब चीज़े चल रही हैं, और वर्ल्ड की अब आपको पता है कि और भी कंट्री जैसे यूएस है, यूके है, इनमे एलेक्शन भी होने वाले हैं, ठीक है, वो अपनी जगे हैं, तो इसके ल जो है, अभी तक का सबसे बड़ा है, जो कम से कम 80% of world level की GDP को cover करता है, सबसे बड़ा ग्रुप G20 है, वैसे इसमें G21 हो गया है, क्योंकि अभी रीसेंटली जो है, अफरीका को इंडिया ने जो है, मेंबर्शिप दिला दी है, कब दिलाई, अभी 2023 में, जब इंडिया ने हो organizations हैं, जैसे कि IMF, World Bank जो इनके साथ काम करती हैं, क्योंकि majorly US, German, Japan और UK यही nations हैं, जो सबसे जदा funding करते हैं, इन IMF और World Bank के लिए, ठीक है, तो यहाँ पर इनका भी काफी अच्छा है, और G7 जो है, ग्लोबली जो crisis होती है, politically, तो उनमें बहुत बड़ा role play करती है, ठीक है, although writer यहाँ बता रहे हैं, कि जैसे जैसे time होता जा रहा है, UN का जो relevance है, वो कम होते हुए, BRICS, SEO और AUKU जैसे organizations, अपना जो relevance है, वो बनाते हुए चल रहे हैं, ठीक है, और आपको बता है, हमारे honorable prime minister को भी यहाँ पर invitation मिला था, ठीक है, और although हम G7 के members नहीं है, ठीक है, guest appearance में ह जो है, यहाँ पर देखा जा रहा है, writer बता रहे हैं, कि यहाँ अभी Melanie, जो इटली की है, उनके साथ काफी अच्छा relation रहा है, हमारे honorable prime minister का पिछले दो विजट से, और होप सो बात है, कि G7 जो है, काफी जादा investment, especially जो इटली है, वो इंडिया के साथ investment करने में इंट्रस्ट जैसे regions में भी focus करती है, ठीक है, भी result तो नहीं आया है, basic basic चीजे है, तो next article पर चलते है, ठीक है, next article जो है, आपका explanation page पर है, देखिए इसमें यह क्या है, आपको पता होगा, UNFCC का एक framework है, United Nations Comeback Climate Change का, Convention of Climate Change का, ठीक है, इसका जो है meeting होता है, हर एक साल में, जिसको हम COP बोलत होगे COP 29, जो है, वो कहां होगी, अभी, 2029-2024 के अंदर होगी, ठीक है, तो यहाँ पर जो है, अभी बात क्या है, कि जब इनकी meetings होई न, तो देखिए, UN Convention के अंदर, UNFCC के जितने भी members हैं, specially जो NX Country 2 है, Country 2 है न, इसमें आते हैं कौन-कौन से, जैसे आपके European Commission के country, Canada आता है Norway आता है, Sweden आता है, Finland आते हैं, ठीक है, UK आता है, सारे developed countries आते हैं, इनके तवारा पता है क्या है, इनके तवारा ये चीज़े accept करी गई थी, मतलब ये चीज़ बोली गई थी, इनके COP की meeting में, कि ये आने वाले 2020 तक, ठीक है, हर साल 100 billion, 100 million, है न, 100 billion, sorry, 100 billion जो है, रुपे, developing nations क ये ही हैं, जिन्होंने सबसे जदा climate change को जो है, impact किया है, जबसे industrialization हुआ है, ठीक है, तो ये वादा हुआ था, और इन्होंने बोला था, 2015 के Paris summit में भी बोला था, कि जो ये 100 million है, 100 billion है, इसको आप बढ़ाया जाएगा हर साल, और 2025 तक इसको बढ़ा दिया जाएगा, ठीक है OECD की एक report आई थी, जिसमें इनोंने बोला था, कि सिर्फो सिफ 2022 में ऐसा हुआ है, कि इन countries ने developing countries को 100 billion दिये हैं, अब ये पैसा देते क्यों है, देखे, दो चीज़ है, यहाँ पे एक तो mitigation है, एक है adaptation करने के लिए, mitigation मतलब ये है, कि भिया, आज जिस जिसते carbon emission हो रहा है, ठीक है, और adaptation का मतलब है, कि ऐसी technology को यूज करना, ताकि जो है, हम climate change को कम कर सके, जैसे mitigation में तो क्या है, एक short solution होता, इससे लंबा फायदा नी होगा, लेकिन adaptation में पता है क्या होता, जैसे for example, आप जो है, fossil fuels को burn कर रहो, जैसे आपका carbon CO2 निकलता है, बहुत बड़ा एक emitter है methane निकलता है, ठीक है, तो इसको replace करने के लिए आपने solar energy को focus किया, bio energy को focus किया, ठीक है, especially solar energy को, तो इसके लिए आपको बहुत बड़ा investment चाहिए होता है, तो ये है, ये है adaptation, ठीक है, नई technology की तरफ shift करना, तो इसी चीज के लिए जो है, पैसे मांगे जाती है, इन United, जो developed nations, especially annex two countries हैं, उनसे, लेकिन उन्होंने promise भी किया था, लेकिन अब ये जो हैं, दे नहीं रहे हैं, और 2020 से तो ये mandatory था, इन countries को देने के लिए, लेकिन नहीं दिया गया अभी तक, ठीक है, तो इस चीज के बारे में काफी ज़्यादा बात भी बोली गई है, और इवन India ने भी रि investment है, वो clean energy की तरफ shift करें, अब जिसे राइटर बता रहे हैं कि इसमें अगर इने clean energy के लिए shift करना है, तो developing countries को कम से कम 215 billion से 380 billion के आसपस investment करना होगा, annually इने पैसे लिए देने की जरूरत होगी, और यहां पे 2030 तक आपको 4.3 trillion हर साल देना होगा, और उसके बाद 5 trillion देना ह होगा 2050 तक तक यह globally net zero conditions को achieve कर सके, ठीक है, तो यहां पे अब debate चल रहे हैं, अब बात है कि देखें यह United, जो यह convention के countries हैं, ठीक है, यह UNFCC के अंदर में यह अभी जो हैं, देने रही हैं, कहीं ना कहीं, पता क्या होता है, यह दे क्यों ने रही हैं, इनका यह है कि अगर यह 100 billion देने लग गए, तो that means, यह proof हो गया, यह confirm हो जाएगा, कि इन ही के वज़े से जो है, climate change हुआ है, कहीं ना कहीं यह backfire यह back out होने का एक reason है, कि यह अभी accept ही नहीं कर रहे हैं, कि जो climate change इतने बड़े level पे हो रहा है, वो industrialization के बात से ही हुआ है, जिसमें इन next two countries का सबसे ब कि लोग mitigation से जाधा, मतलब adaptation से जाधा mitigation पे focus करते हैं, क्योंकि mitigation में इतना पैसा नहीं लगता, क्योंकि इसमें क्या होता है, कि आपको, जैसे mitigation में क्या होता है, कि आप जैसे for example, आप पहले से चीजों को reduce करते हो, कम level पे चीज़े करते हो, fossil fuels का amount कम कर देते हो, deforestation का amount कम कर लेकिन adaptation में आप technology बदल देते हो, तो technology बदल के लिए आपको investment करना होगा उस sector में, उसके लिए आपको money की जरूरत होगी, तो कहीं न कहीं इन developed countries, NX2 countries, इसी वज़े से जो है यह थोड़ा आपने आपको back out कर लेती हैं, इन commitment से, तो अभी क्या है, देखें, अभी news में इसल developing nations को पैसा देना है, 100 billion per year के हिसाब से, तो उस पर बात अडे रहें और उसको चीव करें, नेक्स्ट टॉपिक है, कावली प्राइस, देखें, कावली प्राइस, जो है, कावली या कावली, कुछ भी गैलो, इसको, यह तीन सेक्टर में दिया जाता है, इस्पेशली एस्ट् फिजिक्स पे, नैनो साइन्स पे, नियोरो साइन्स पे, ठीक है, यह वैल, बेसिकली यह नॉर्वेजिन, अमेरिकन साइन्टिस्ट बिजनस्मेन थे, मिस्टर कावली, कावली को, ठीक है, उनके बिहाफ पी दे जाता है, क्योंकि उन्होंने जो है, एक ऐसा पैरामीटर, ए एलेक्ट्रिक सिगनल्स पे जिसका यूज हम एविएशन और घर के अप्लाइंस में यूज करती हैं और अभी जो है ये 2008 से इसके अवार्ड दिये जाने लगे हैं 73 साइंटिस्ट को मिला हुआ है 19 कंट्री से अभी तक ठीक है और इसमें अगर आप बात करोगे तो 5 मेंबर्स होते हैं जो कमिटी मेंबर्स होते हैं जो सलेक्ट करते हैं विनर्स को चाइना से आते हैं अकाडमी ओफ साइंस से फ्रांस से यूएस और यूके से आते हैं ये जो गैस्ट होते हैं जो मेंली हैड कमिटी में होते हैं और इससे क्या होता है इस प्राइस को जीतने पर आपको दिया थर्मल इंफ्रारेड एमिशन के बारे में नैनो साइंस में रॉबर्ट लैंगर को मिला है ठीक है किस शीज के लिए इन्होंने जो है अपना रिकॉगनाईजिशन में था नैनो इंजिनेरिंग मैटीरियल को कंट्रोल करने के लिए ठीक है बायो मॉलेक्यल जो होती है इन पे काम किया इन्होंने और स्पेशली जो है ड्रग डेलिवर सिस्टम होते हैं उससे जो ट्रीट जो डिजीज होती है को कंट्रोल करने के लिए और इसके लावा नियूरो साइंस में इस बार मिला है यह अवार्ड नैंसी को ठीक है एमाइटी से हैं यह और इन्होंने जो है काम किया मेश फेशल रिकॉनिजिशन एंड़ ब्रेन के साथ ठीक है तो यह बेसिक आर्टिकल था ठीक है नेक्स आर् है ठीक है तो यहाँ पर बात हो रही है कि अब इंडिया ने अपने नेवर कंट्रीस के साथ किस तरीके से रिलेशन बनाए हैं तो यहाँ पर देख लेते हैं नेवर के साथ स्पेशली यह से अगर आप देखोगे ओच से रुमेनी में भी बांगलादेश, भुटा, नेपाल श्रीलंका, मौल्डेव, मौरिशेस, शेशल से आये थे लेकिन यहाँ पर अफगानिस्तान, पाकिस्तान और म्यामार से किसी को भी इन्वाइट नहीं किया गया ठीक है तो यहाँ पर कुछ चीज़े हैं जैसे फर एक्जांपल अगर आपात करोगे पाकिसान के अगर हम बा पर आया गया है और 2019 मजब से बीजेपी ने जो है यहाँ पर कॉंस्टिशन चेंजिस करी है ना जमुएन कश्मीर का तब से जो है और डिपलमाटिक रिलेशन्स भी काफी जादा डाउन ग्रेड हो गया ठीक इसके लावा जो है अभी रीसेंटली देखोगे तो इमरान खान जो है अभी जेल में है वो और यहाँ पर अब जो है पावर में शहबाज शरीफ है ठीक और तो इसलिए थोड़ी बात नहीं बन रही है और पाकिसान के लिए इंडिया ने भी अपनी तरफ से बोल दिया कि सेक्योरिटी जो है हमारे लिए जादा प्रायरिटी रखती है और 2021 और USA के आर्मी ने छोड़ा अफगानिस्तान को और तालिबन का अटैक हुआ है तब से इंडिया का जो है रिलेशन अफगानिस्तान के साथ ऐसच इतना कुछ बड़ा नहीं है ठीक है अल्दो हमने टेकनिकल टीम के द्वारा हिमानिटीरियन जो एड है जैसे कोवेड में उन्हें हेल्प करना यह सब चीज़ें दी हैं बाकी कोई ऐसे जैसे पहले अफगानिस्तान में डैम बनवाना ठीक है या फिर उनका पार्लियमेंट हमने इंडिया ने बेल्ट करवाया या रोड्स वगरे कंस्ट्रक्शन सी सारे बड़े-बड़े इंवेस्ट्मेंट्स इं काफी आना कानी हो चल रही है अक्टूबर 2003 से म्यामार में तो इसलिए इंडिया ने अभी कुछ भी इंगेज करना बंद कर रहा है और मॉल्डिव्स की बात रही तो आपको बता भी रीसेंटली म्यूजु के साथ भी थोड़ी उठक बैठक होई थी क्योंकि इंडिया आउ बात रही तो यह इंफिल्टर्स है इंफ्लेटर्स है ठीक है यहां पे काफी अच्छा है बंगलदीश के साथ स्पेशली हमारा टारगेट एक्स्रिमिजम रेडिकलिजम और टेरिरिजम जैसे चीजों को खत्म करने में हम दोनों ने मिलके काम किया है तकमीस बंगलदेश औ देखें यहां पे जो है इंडिया काफी रेडी है इसके फिनांशल पाकेज के साथ और यहां पे गेलिफू माइंफुलनेस सिटी प्रोजेट करके भी काम चल रहा है और यहां पे चाइना के द्वारा पी इस कंट्री में काफी ज़दे इंटरफेरेंस करने के वज़े से इ पीच में फस गया है तो यहां पे इस तरह से इंडिया जो है अपना नेकोसीशन बढ़ा के रखता है इसके साथ दी नेपाल के रही बात तो देखें नेपाल का भी बताया आए दिन कुछ नगुछ पॉलेटिकल इंबालन्स होते हैं यहां पे रीसेंटली प्राइम मिनिस् काफी सर्च फेस कर रहा था भी तो राइट और इसके लावा जो है श्री लंका के अगर हम बात करें तो काफी फिनांशल क्राइसिस के बाद जो है अब इंडिया ने थोड़ा इंसे यू फिनांशल सपोर्ट भी दिया था लास्ट एर अगर आपको बताओ तो और यहां पे होप सो देखिए अभी तमिलाडू का इलेक्शन भी आने वाला है दो हजार चबविस में तो वापस एक अच्छा थी हो इलेक्शन के फॉर्म में वापस जरूर रहेगा तो यहां इंडिया की तरफ से वापस इस बात को उठाया जाए शायद ठीक है और इसके अलावा जो ह है अगर हम शेचल और मौरिशियस की बात करें तो यहां पर जो है इंडिया ने अपना इंफरस्ट्रस्चेस वेगरा काफी बढ़ाया है और इसकी प्लानिंग है कि अगेला आइलेंड मौरिशियस में जो है और अजंशन आइलेंड में जो है अपने प्रोजेक्स को बढ़ है ना इंडिया बोलता है वेस्टन के मैटर में ना वेस्टन इंडिया के तरफ से ठीक है तो और इसके लवा जैसे यूके के साथ भी हमने फ्री टेड एग्रीमेंट करके भी रखे हुए हैं बेनिफेट्स काफी और यहां पर भी खालिस्तान सेपरेटिस जो गुर्पूत इंडिया ने अपनी तरफ से यहां पर खालिस्तान को मतलब कहीं न कहीं जासुस के लिए यहां पर काम करवाया है आपने अटैक किया है इन लोगों पर इंडिया पे ब्लेम था और कैनडा थोड़ा नाराज भी था आपको बता है काफी ज़दा थोड़ा अन्मन चल रहा थ इसी खालिस्तानी मॉवमेंट को लेकर क्योंकि इंडिया ने ये क्लेम करा था कि कानडा जो है फंडिंग करता है तो इस वज़े से वहां के मिनिस्टर्स जो ट्रैडू है वो भी थोड़े नारास थे लेकिन अल्दो अब थोड़ा रिलेशन थंड़ा होता हुआ देख रहा और अभी आपको पता है कि हमारे शी जिंग्पिंग के साथ अभी 1st of July में कज़किस्तान में हमारे जो पेम है वो उनकी मीटिंग होने वाली है ठीक है तो यह गो थ्रू है और रश्या का भी पता है यूकरेन के वज़े से काफी जादा इसकी क्रिटिसाइज फेस के जादा रश्या के द्वारा वेस्टरन कंट्रीज के द्वारा काफी जादा सेंक्शन्स लगाएगे हैं और अभी जून में वापस क्लॉस मिटिंग होने वाली हैं रश्या के और यूकरेन के वार के बहाफ पे लेकिन इसमें इंडिया नहीं जाएगा इंडिया के हमारे जो उन्रे उमें तो हमने UA, Iran, Qatar, Egypt, Israel, Saudi Arabia के साथ relations रखा उसके बाद हमने Middle East countries के साथ साथ जो है East European Economic Corridors, ITU2, International South Transit Corridor जैसे प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाया तो अब होप सोचो अब तीसरी बार है तो शायद इंडिया और अच्छा करेगा ठीक है तो एक लास्ट आर्टिकल है इसमे देखे अभी यह आपका जगरना Temple मंदिर है यह बहुत सुन्दर Temple है तो यहाँ पे कहा है अभी यहाँ पे रिसेंटली कुछ टाइम पहले के ओवा था चार साल पहले नवीन पटनाय के जो सीम थे ठीक है उन्होंने इस मंदिर के ना चारो तरफ डोर है तो आपको बड़े- यह Temple मेelली जो Vishnu ji के लिए है यह based और चार गेट जो है वह गेट है आपके लाइन गेट है एलिफन गेट है होर्स गेट और टाइगर गेट जिसको हम लाइन गेट को सिंग द्वार बोलते है अस्ति द्वार और अष्वð द्वार और व्याग द्वार करके ठीक है बाकि ये पॉलिटिकल है थोड़ा तो बाकि आप इसको एक बार आटिन कल्चुर की परस्पेक्टिव से एक बार ये टेम्पल के बार